हेलो दोस्तों, welcome back once again to our channel Billion Education. My name is Yash और साथियों आज हम पढ़ने वाले हैं elements of group 1 and 2 के एक्सरसाइज के बारे में। But before starting the video I would like to tell you कि हमने अपने 11th और 12th स्टैंडर्ड Maharashtra board के केमिस्ट्री के पूरे सिलेबस को खत्म कर दिया। तो आप अपना 11th 12th का प्रिपरेशन हमारे इस चैनल Billion Education से ईजिली कर सकते हैं। और साथ ही साथ हमने आर्ट्स के भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स को पढ़ाना स्टार्ट किया है। तो दोस्तों आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके आपका जो भी इंटरेस्ट है सब्जेक्ट का वो जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन को, hydrogen shows similarity with alkali metal as well as halogen. मतलब जो हाइड्रोजन होता है ना वो अल्कली मेटल के साथ भी सिमिलैरिटी दिखा रहा है और हेलोजन के साथ भी दिखा रहा है, ऐसा कैसे? तो चलिए देखते हैं। हाइड्रोजन आप सबको पता है, हम्म, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर 1 होता है और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 1s1 बराबर। और वहीं पे अगर आप अल्कली मेटल का देखें, अल्कली मेटल का, तो अल्कली मेटल में सबका जैसे लिथियम है, जैसे सोडियम है, तो ये देखिए 1s2 2s1, इसका 1s2 2s2 2p6 3s1, तो ये देखिए इसका भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन s1 ही है। मतलब हाइड्रोजन भी टेंडेंसी रखता है इलेक्ट्रॉन लूज करने, ठीक है। अब जरा हेलोजन से कंपेयर करते हैं। हेलोजन, फ्लोरीन, क्लोरीन, तो देखिए फ्लोरीन 9 है और ये 17 है, तो इसका क्या होगा 1s2 2s2, चलिए थोड़ा सा इसको मैं ऐसे लिखता हूँ 2p5, आया समझ में, 1s2 2s2 2p5। तो अगर ये 2p5 है तो आप सबको पता चल गया होगा कि इसको सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है। अगर ये एक इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो ये आर्गन की तरह हो जाएगा, आर्गन जिसका एटॉमिक नंबर 10 है। ठीक उसी तरह से अगर हाइड्रोजन को भी एक इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो ये 1s2 हो जाएगा, और 1s2 मतलब हीलियम, मतलब जैसे हेलोजन एक इलेक्ट्रॉन के लिए तड़प रहा है, तड़प तड़प के इस इलेक्ट्रॉन के लिए आह निकलती रही। ये क्या बात कर रहे हो सर? मतलब हेलोजन को एक इलेक्ट्रॉन बेसब्री से चाहिए, वैसे ही हाइड्रोजन अगर एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है तो ये खुद भी किसकी जैसा हो जाता है, हीलियम की तरह। तो दोनों को एक एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। तो आप देख रहे हो हाइड्रोजन अल्कली मेटल जैसा भी बिहेव कर रहा है और हेलोजन जैसे भी बिहेव कर रहा है। समझ में आया? तो इसकी प्रॉपर्टी दोनों से मैच होती है। और कुछ प्रॉपर्टीज तो ऐसे भी है साथियों जो दोनों से मैच नहीं होती। आ रहा है आपको समझ में? कुछ ऐसी प्रॉपर्टी है जो दोनों से मैच नहीं होती, इसीलिए हम हाइड्रोजन को पूरे पीरियोडिक टेबल में अलग से रखते हैं।
ना तो इसको अल्कली मेटल में रखते हैं और ना ही हेलोजन पे। आई होप आपको समझ में आया होगा। और रही बात इसके एक्सप्लेनेशन के नोट्स की, तो ये देखिए नोट्स आपके सामने है यहाँ पे। ये आपको पीडीएफ के फॉर्म में हमारे चैनल Billion Education जो कि टेलीग्राम पे है वहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है साथियों, चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए standard reduction potential of alkali metal have high negative value. अब जरा देखिए इसका मतलब क्या है। स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल मतलब ई नॉट रिडक्शन। अब जैसे लिथियम है, जैसे सोडियम है, तो लिथियम का वैल्यू मान लीजिए माइनस थ्री पॉइंट फाइव वोल्ट है, सोडियम का कितना है माइनस मान लीजिए थ्री वोल्ट है। तो ये इतना नेगेटिव क्यों है? तो देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है, ये रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू है, power to get reduce, power to get reduce, मतलब ये रिड्यूस होने की ताकत दिखा रहा है। बट हम और आप दोनों जन जानते हैं कि अल्कली मेटल की टेंडेंसी होती है ऑक्सीडाइज होने की, इलेक्ट्रॉन लूज करने की। तो क्या वो इलेक्ट्रॉन गेन करना चाहेगा? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। इसीलिए इसकी वैल्यू क्या होती है, नेगेटिव। समझ में आया? लेकिन अगर यही आप स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल के बदले स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल का डेटा देखें तो वो पॉजिटिव आएगा। पॉजिटिव मतलब ये ऑक्सीडाइज होने की पावर रखते हैं, रिड्यूस होने की पावर नहीं रखते। इसीलिए अल्कली मेटल का जो रिडक्शन पोटेंशियल आता है वो नेगेटिव आता है, क्योंकि वो रिड्यूस होने की पावर नहीं रखते, वो सामने वाले को रिड्यूस करते हैं और खुद को ऑक्सीडाइज करते हैं। और रिडक्शन पोटेंशियल क्या होती है? रिड्यूस होने की पावर। ओके, तो रिड्यूस होने की पावर किसकी ज़्यादा है सबसे? फ्लोरीन की। रिएक्टिविटी सीरीज आपने पढ़ा होगा रेडॉक्स रिएक्शन में, और नहीं पढ़ा है तो साथियों पढ़ लो, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम होगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तो आई होप आपको इसका आंसर भी मिल गया होगा। नेक्स्ट देखिए, alkaline earth metal have low value of electronegativity which decreases down the group. अब जरा देखिए, सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता क्या है। Okay, first of all you should understand what is electronegativity. तो मान लीजिए कोई एक एटम ए है और ये बी है, और ये दोनों ने इलेक्ट्रॉन शेयर करके एक बॉन्ड बनाया। अब होता क्या है कि ए जो है वो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है तो वो इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो वो बी के इलेक्ट्रॉन को भी खींचता है। तो अगर आप देखो तो ये इलेक्ट्रॉन पेयर कुछ ऐसे आ जाती है, ऐसे, और ए के ऊपर आता है डेल्टा नेगेटिव और बी पे आता है डेल्टा पॉजिटिव। ए पे डेल्टा नेगेटिव क्यों आया? क्योंकि ए ने बी के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचा। डेल्टा मतलब पार्शियल, पूरी तरह से माइनस नहीं, और डेल्टा पॉजिटिव मतलब पार्शियल, मतलब पूरी तरह से पॉजिटिव नहीं। अगर पूरा नेगेटिव आए तो minus one point six into ten to the power minus nineteen का चार्ज आता है।
और अगर पूरी तरह से पॉजिटिव आए तो 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb का चार्ज आता है। तो ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है। लेकिन अगर वैसे ही आप अल्कली मेटल का देखो तो जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं साइज बढ़ते जा रही है, और साइज बढ़ते जा रही है तो न्यूक्लियस से वैलेंस इलेक्ट्रॉन का डिस्टेंस भी बढ़ रहा है। मतलब इन शॉर्ट अगर बोलूँ तो न्यूक्लियस की इलेक्ट्रॉन पेयर को खुद के तरफ खींचने की जो क्षमता है वो कम हो जा रही है। क्यों? खींचने वाला कौन है? न्यूक्लियस। अगर मान लीजिए ये इलेक्ट्रॉन है और ये इलेक्ट्रॉन है, मान लीजिए ये इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन है, तो किसमें सबसे नज़दीक न्यूक्लियस है इलेक्ट्रॉन के? चलिए इलेक्ट्रॉन पेयर को दिखा देता हूँ मैं, ये देखिए, तो सबसे नज़दीक किसमें? नो डाउट पहले में। इसीलिए इसीलिए नीचे जाते वक्त क्या होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो जाती है। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है साइज। जितना साइज बड़ा होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उतना कम होता है। ये याद रखिएगा, ये पीरियडिक टेबल में पढ़ाया गया था, ठीक है। इसीलिए अल्कली मेटल के केस में नीचे जाने पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Sodium dissolves in liquid ammonia to form a solution which shows electrical conductivity. अब जरा देखिए सोडियम लिक्विड अमोनिया में क्या करता है, Na becomes Na plus plus E minus. तो ये जो E माइनस है ये सॉल्वेट हो जाता है। ये E माइनस क्या हो जाता है, सॉल्वेट हो जाता है। किसमें? अमोनिया में। ऐसे ये इलेक्ट्रॉन है और ये पूरा अमोनिया से ऐसे घिर जाता है, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, फिर यहाँ पे नाइट्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, फिर यहाँ पे भी एक नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, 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 यहाँ पे भी एक नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन। तो ये सारे हाइड्रोजन इसको अट्रैक्ट करते हैं। सर अभी हाइड्रोजन क्यों इस इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करता है? तो बेटा समझने की कोशिश, ये देखो ये नाइट्रोजन है, आप सबको पता है कि पॉलिंग स्केल पे नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, तो नाइट्रोजन क्या करेगा? नाइट्रोजन क्या करेगा? नाइट्रोजन इस हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, तो डेल्टा पॉजिटिव आएगा। इस पे भी डेल्टा पॉजिटिव, इस पे भी डेल्टा पॉजिटिव, तो ये जो पॉजिटिव चार्ज है डेल्टा पॉजिटिव, डेल्टा पॉजिटिव, यही इस इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचता है। अब ये इलेक्ट्रॉन सॉल्वेटेड है, मतलब हर साइड से अट्रैक्टेड है, और जब ये इलेक्ट्रॉन मूव करेगा इधर उधर तो नो डाउट ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट ही करेगा। इसीलिए बोला जाता है कि सॉल्वेटेड सोडियम इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। नो डाउट Na प्लस भी सॉल्वेट होगा। कैसे? नाइट्रोजन इसको सराउंड करेगा। इसको कौन सराउंड करेगा? नाइट्रोजन, और वो स्टेबल करेगा क्योंकि नाइट्रोजन पे है डेल्टा नेगेटिव। आया समझ में? तो इसका सिंपल सा आंसर क्या है कि जो इलेक्ट्रॉन लूज करता है सोडियम उसको सॉल्वेट करता है अमोनिया। सॉल्वेट मतलब क्या? सॉल्वेंट का घेर लेना। और अगर वो इलेक्ट्रॉन इधर उधर घूमेगा, इलेक्ट्रॉन घूमेगा तो क्या करेगा? चार्ज को कंडक्ट करेगा, और चार्ज के कंडक्ट करने को ही हम क्या कहते हैं? इलेक्ट्रिसिटी। आ गया समझ में? ओके। इसमें तो कलर भी आता है, ब्लू कलर, देन ग्रे हो जाता है वो अलग अलग कॉन्सेंट्रेशन पे। ये सब कुछ हम देखेंगे अपने एंट्रेंस की वीडियो में। चलिए आगे देखते हैं। BeCl2 is covalent while MgCl2 is ionic। जो BeCl2 है ये कोवेलेंट है, जबकि MgCl2 क्या है? आयनिक है। अब इधर देखो, इधर देखो, अब जैसे जैसे नीचे जाते हो, beryllium, magnesium, calcium, barium, radium, बेटा बेटा मांगे कार, यहाँ पे स्कूटर भी आना चाहिए, हम्म, कहाँ गया? बेटा मांगे कार स्कूटर, बाप राजी, हम्म, फिर बेटी मांगे कार स्कूटर, बाप राजी, जो है वो बोल लो। अब सबको बी प्लस टू चार्ज दे दो, सबको क्या दे दो, बी सॉरी सबको प्लस टू चार्ज दे दो, मतलब सबके दो इलेक्ट्रॉन निकल गए, ऐसे मान लो, ऐसे सबके आ जाएंगे सी ए प्लस टू। अब बताइए सबसे छोटी साइज किसकी होगी, बेरिलियम की, उससे बड़ा मैग्नीशियम, उससे बड़ा कैल्शियम, ऐसे ऐसे। अब बताइए अगर, अगर यहाँ पे बड़ा सा अनायन है C L minus, C L minus का तो साइज सेम है ना, तो कौन उसके इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ ज़्यादा खींचेगा? जी हाँ, इस फेनोमेना को बोलते हैं पोलराइजेशन। क्या बोलते हैं? पोलराइजेशन। मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है ना, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन तो फिक्स नहीं होता, उसका क्लाउड, क्लाउड होता है ये, ये इलेक्ट्रॉन जो ऐसा फैला हुआ है, इसको कौन खींचेगा ज़्यादा ताकत से? बेरिलियम। तो जरा देखो होगा क्या, धीरे धीरे ये पूरा इलेक्ट्रॉन बेरिलियम की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, और शिफ्ट हो जाएगा तो क्या हुआ, शेयरिंग कैरेक्टर आ गया। शेयरिंग कैरेक्टर मतलब क्या, कोवेलेंट। नो डाउट बेरिलियम ने ये इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को दे दिया है, और ऐसे दो दो क्लोरीन आएंगे, ऐसे कितने क्लोरीन आएंगे, दो। ये देखिए ना, बेरिलियम के इधर भी क्लोरीन, इधर भी क्लोरीन, तो ब्ल-, ब-, जो बेरिलियम है ऐसे दोनों क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा और शेयरिंग कैरेक्टर आ जाएगा, मतलब कोवेलेंट कैरेक्टर आएगा। इन शॉर्ट बोलूँ तो बेरिलियम का पोलराइजेशन पावर हाईएस्ट है, ओके, जबकि मैग्नीशियम का साइज बड़ा होने की वजह से ये अपने बगल वाले क्लोराइड आयन के इलेक्ट्रॉन क्लाउड को इतना स्ट्रांगली नहीं खींच पाएगा, इसीलिए उसका कोवेलेंट कैरेक्टर कम होता है, और कैल्शियम का तो और कम होगा। आ रहा है समझ में आपको, आया ना? अब जरा देखिए ये नोट्स में थोड़ा सा मेरे को लगता है यहाँ पे गड़बड़ी हो गई है, तो आप उसको ध्यान रखना। ये वाला पॉइंट मैं बता देता हूँ, नहीं तो बच्चे लोग पढ़ेंगे तो फिर बोलेंगे सर इसमें तो गड़बड़ है। ये देखो ये वाला point, calcium chlorine bond is most covalent among the three, ये पॉइंट को आप अपने जहन से निकाल देना, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ओए ये क्या हो गया, हाँ आ गया। Lithium floats on an, lithium floats and floats and water on and water while sodium floats and catches fire when put in water. अब इसे समझने की कोशिश कीजिए, जो लिथियम है वो पानी के ऊपर फ्लोट करता है, लेकिन जो सोडियम है वो प्ला-, पानी के अंदर चले जाता है और फायर भी कैच करता है। अब इसका मतलब क्या है जरा देखिए, अगर आपको पता है तो lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, जैसे जैसे आप नीचे जा रहे हैं साइज बढ़ते जा रही है, आया ना। ये लिथियम छोटू, उससे बड़ा सोडियम, उससे बड़ा पोटेशियम, उससे बड़ा रुबिडियम, उससे बड़ा सीजियम। तो होता क्या है, जो न्यूक्लियस का अट्रैक्शन है बाहर वाले इलेक्ट्रॉन पे वो कम होते जाएगा। अरे सिंपल सी बात है बबुआ, डिस्टेंस बढ़ेगा तो अट्रैक्शन क्या होगा, कम होगा। तो ये न्यूक्लियस है और ये इलेक्ट्रॉन है, अट्रैक्शन कम हो रहा है। ये न्यूक्लियस, ये इलेक्ट्रॉन, अट्रैक्शन कम हो रहा है। तो सिंपल सी बात है, लिथियम के कंपेयर में कौन इलेक्ट्रॉन जल्दी लूज करेगा, सोडियम लूज करेगा, क्योंकि सोडियम का इलेक्ट्रॉन पे अट्रैक्शन कम है, या फिर ऐसे बोल सकते हैं सोडियम की आयनाइजेशन एंथैल्पी कम है, जबकि लिथियम की आयनाइजेशन एंथैल्पी ज़्यादा है। समझ में आया? तो अब सोडियम रिएक्ट करेगा, Na plus H two gives what, NaOH plus H two, यहाँ से हाइड्रोजन गैस निकलेगा और प्लस हीट निकलेगी। ये हीट इतनी सफिशिएंट होगी कि हाइड्रोजन को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवा देगी और वाटर बनवा देगी। समझ में आ रहा है, ये रिएक्शन होगा। लेकिन अगर वहीं पे लिथियम देखें तो लिथियम ये जल्दी इलेक्ट्रॉन देता नहीं है, ये जल्दी इलेक्ट्रॉन देता नहीं क्योंकि उसकी आयनाइजेशन एंथैल्पी हाई होती है। और दूसरी चीज़ अगर मैं बताऊं आपको तो ये क्यों नहीं फायर कैच करता, क्योंकि लिथियम की डेंसिटी भी कम होती है, डेंसिटी का भी यही ऑर्डर होता है। तो लिथियम बहुत लाइट होता है और बहुत लाइट होता है इसीलिए वाटर पे क्या होने लगता है, फ्लोट होने लगता है। आगे समझ में, लिथियम लाइट होने की वजह से वाटर के ऊपर क्या होता है, फ्लोट होता है। ओके, और वो जल्दी इलेक्ट्रॉन लूज नहीं करता क्योंकि उसकी आयनाइजेशन एंथैल्पी हाई है, इसीलिए वो जल्दी फायर भी कैच नहीं करता, जबकि सोडियम की रिएक्टिविटी लिथियम के कंपेयर में ज़्यादा है। तो और इसको अपन लिखेंगे कैसे, तो बेटा नोट्स दे रहा हूँ ना, लिख लीजिए ना, टेंशन काहे लेते हो। समझ में आया? बस इसे अपने दोस्तों के बीच फैला दो। समझ में आया? हमें बस आपसे यही इच्छा है कि हर कोई बच्चा पढ़ ले, ऐसा ना हो कि उसे किसी रीज़न के बस क्लासेस नहीं मिला, अच्छा टीचर नहीं मिला, ऐसा कोई भी एक्सक्यूज़ वो ना दे पाए। चलिए आगे देखते हैं। Write the balance chemical equation for the following. Okay, यहाँ पे देखिए CO2 is pass through concentrated NaCl which is saturated with ammonia. तो यहाँ पे देखिए क्या क्या है, CO2 है, बहुत सारी चीज़ें एक ही साथ दे दिया है, CO2 है, फिर अमोनिया है, फिर H2O है और फिर उसके अंदर NaCl भी है। तो ये पूरा बना देता है NaHCO3, NaHCO3 plus NH4OH ये बना देता है। ये मैंने आपको नोट्स में भी दे रखा है बाकायदा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए NaHCO3 और ये NH4Cl, मेरे ख्याल से मैंने गलत लिख दिया यहाँ पे, NH4OH लिख दिया है।
ऑब्वियसली Cl यूज नहीं हुआ है तो Cl यहाँ पे आएगा। ये सोडियम बाइकार्बोनेट है, सोडियम बाइकार्बोनेट बनता है। और सोडियम बाइकार्बोनेट को अगर आपने गर्म कर दिया तो ये आपको दे देगा sodium carbonate. Okay, Na two C O three plus H two O और सी ओ टू, ये भी आ जाएगा आपको साथ, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए H two O plus C O two, ये तो नोट्स आपके पास है, बिल्कुल टेंशन नहीं लेवानू। चलिए आगे देखिए, fifty percent solution of, next question देखते हैं। Fifty percent solution of sulphuric acid is subjected to electrolyte oxidation, the product is hydrolysed. चलिए मैं आपको बताता हूँ इसको अच्छे से। H two S O four fifty percent मतलब क्या, ये देखिए H two S O four सबसे पहले टूटेगा कैसे, टू एच प्लस प्लस या फिर ऐसे ले लीजिए, ये टूटेगा to give H plus plus H S O four minus. अब ये आयन है, दो आयन है, एक कटायन है और एक अनायन है। कटायन कैथोड पे जाएगा, अनायन एनोड पे जाएगा। कटायन क्या होगा, रिड्यूस होगा, और अनायन क्या होगा, ऑक्सीडाइज। तो चलिए देख लेते हैं एनोड पे रिएक्शन। एनोड पे क्या होगा, H S O four minus becomes, अब जरा देखिए यहाँ पे एक बहुत ही डिफिकल्ट सिचुएशन ये है कि यहाँ पे सल्फर जो है उसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस सिक्स है, और जिन्हें पता है सल्फर के आउटर मोस्ट शेल में छः ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो सल्फर को जितने देने थे वो तो उसने दे दिए, तो अब तो सल्फर ऑक्सीडाइज नहीं हो पाएगा, और जब सल्फर नहीं ऑक्सीडाइज होगा तो फिर ऑक्सीडेशन किसका होगा, तो याद रखिए इसमें ऑक्सीडेशन ऑक्सीजन का हो जाता है, इसका हो जाता है ऑक्सीजन, क्योंकि ऑक्सीजन यहाँ पे कितना है माइनस टू, माइनस टू से वो माइनस वन में कन्वर्ट हो जाता है। कैसे, वो ऑक्साइड से पेरोक्साइड बन जाता है दोस्तों। देखो कैसे, ये बना देता है H two S two O eight, ये क्या बन गया H two S two O eight plus two electron, तो ये हो गया ऑक्सीडेशन। अब यहाँ पे H two S two O eight का मैं आपको स्ट्रक्चर बता देता हूँ। ये देखिए, ये स्ट्रक्चर बनाने का मतलब यही है कि आपको मैं ये दिखा पाऊँ कि कैसे यहाँ पे पेरोक्साइड लिंकेज होता है। तो ये देखिए, ये पेरोक्साइड लिंकेज है, इसमें दोनों ऑक्सीजन का माइनस वन माइनस वन, जबकि यहाँ पे हर एक ऑक्सीजन का क्या था माइनस टू। अब जरा देखिए, ये एनोड का प्रोडक्ट है, कैथोड पे क्या है, कैथोड तो सिंपल है, हाइड्रोजन गैस निकल जाएगी वहाँ। कैथोड पे क्या है, दो एच प्लस प्लस दो electron gives what, hydrogen gas. ये तो फुर्र से चली गई। अब इंपॉर्टेंट क्या है, इसका हाइड्रोलिसिस भी किया गया है। तो ये देखिए H two S two O eight will give you H two S O four plus H two S O five, ये देता है। अब ये H two S O five जिसको हम कैरोज एसिड भी बोलते हैं या फिर इसको परऑक्सी सल्फ्यूरिक एसिड भी बोलते हैं, परऑक्सी मोनोसल्फ्यूरिक एसिड, अगर आप इसका स्ट्रक्चर देखना चाहें तो वो भी ऐसा होता है।
ये देखिए इसमें भी ये पेरोक्साइड लिंकेज है और ये वापस वाटर से रिएक्ट करता है। नो डाउट यहाँ पे वाटर लिया गया है और यहाँ पे भी वाटर लिया गया है, तो ये दे देगा, ओ sorry H two S O four नहीं, H two S O five, Caro's acid, इसको कैरोज एसिड भी बोलते हैं। हमारे कुछ बच्चे एंट्रेंस के लिए भी प्रिपेयर करते हैं तो उनको भी साइमल्टेनियसली हम बताते चलेंगे। तो ये हो जाएगा H two S O four plus H two O two, ये बन गया। समझ में आ रहा है? H two S O four plus H two O two, तो ये बन गया हाइड्रोजन पेरोक्साइड। ओ ये बात, हाँ यही बात है। तो याद रखना इसको हम लोग बोलते हैं, ये जो आप यहाँ पे देख रहे हो इसको बोलते हैं पेरोक्सी डाइसल्फ्यूरिक एसिड। क्या बोलते हैं? Peroxy disulphuric acid. आगे समझ में, पेरोक्सी डाइसल्फ्यूरिक एसिड। ओके चलिए आगे देखते हैं। मैग्नीशियम हीटेड इन एयर, अरे ये तो बहुत ही सिंपल सा रिएक्शन है। सिंपल मतलब कैसा? मैग्नीशियम को हवा में गर्म करना है, टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़े हो। मैग्नीशियम क्या करेगा? Magnesium plus O two, two M G O बन गया सिंपल। इसको बोलते हैं मैग्नीशियम ऑक्साइड। ये सिंपल बन जाएगा, ये तो कोई डिफिकल्ट नहीं है। डी वाला देखिए क्या है, beryllium oxide is treated separately with aqueous HCl and aqueous NaOH solution. Beryllium oxide को ट्रीट किया गया। चलिए इसको भी देखते हैं। बेरिलियम ऑक्साइड मैं आपको बता दूं, ये इसको रिएक्ट रिएक्ट किया गया है HCl के साथ, तो ये क्या बना देगा? ये बना देगा BeCl2। ओके देखिए कैसा है, इसका सॉल्ट का नेचर क्या हो जाएगा बेरिलियम का, समवॉट अराउंड बेसिक नेचर होगा, ऐसे एम्फोटेरिक भी दिखाएगा ये, बट मान लीजिए ये बेसिक है और ये एसिडिक है। ये क्या है? एसिडिक। और ये किसकी तरह बिहेव करेगा? बेस। और एसिड और बेस रिएक्ट करके क्या बनाएंगे? सॉल्ट। ओके तो BeCl2 हो जाएगा, यहाँ पे 2 लगा देते हैं और इसी के साथ आपको यहाँ पे मिल जाएगा H2O। ये रिएक्शन हो गया। अब BeO का रिएक्शन NaOH के साथ भी करेंगे, तो मैंने बताया जैसे कि इसका नेचर क्या होता है, एम्फोटेरिक। अब ये बेस आ गया तो उसके सामने किसकी तरह काम करेगा? एसिड की तरह। और ये क्या दे देगा? Na2BeO2 plus, ये देखिए Na2BeO2 plus H2, ये देखिए हो गया। तीन ऑक्सीजन थे, ये दो ऑक्सीजन और ये एक, तीन ऑक्सीजन, तो ये दो और ये एक। इसको बोलते हैं सोडियम बेरिलेट। क्या बोलते हैं? सोडियम बेरिलेट, बेरिलेट, वेरिलेट नहीं, बेरिलेट, बेरिलेट। ओके, ये सब नॉमेनक्लेचर पढ़ा जाता है Inorganic Chemistry में, आपको इसका टेंशन नहीं लेना, आपको सिर्फ ये रिएक्शन पता होना चाहिए। समझ में आया दोस्तों? तो आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। इसे अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिए। ओके, और आपको कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो, विजिट कर रहे हो, तो सब्सक्राइब करना मत भूलना और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को दबा देना, बेल जो आइकन है, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों इसी तरह सीखते रहिए, अपना ज्ञान बढ़ाते रहिए और हमें सपोर्ट करिए। Thanks a lot for watching the video. Have a nice day. Bye bye.